दोस्तों नमस्कार, मैं हूं dr. pradeep प्रसन्न। आप भी प्रसन्न होंगे ऐसी आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है। आप सबका स्वागत है मेरे चैनल hindi ki bindi पर। तो आइए आज कुछ नया सीखते हैं नए टॉपिक के साथ।
आज की वीडियो हम बना रहे हैं <clears throat> कक्षा 10 की हिंदी की पुस्तक क्षितिज भाग 2 के काव्यखंड पाठ 2 तुलसीदास राम लक्ष्मण परशुराम संवाद जो तुलसीदास द्वारा लिखित है के पाठ का परिचय, तुलसीदास का परिचय और पाठ वाचन, उसका अर्थ, सरल भाषा में उसका अनुवाद और उसकी व्याख्या। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने hindi ki bindi channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को जरूर दबाएँ ताकि कोई वीडियो आप मिस न कर पाएँ। आइए तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। तुलसीदास का जीवन परिचय। गोस्वामी तुलसीदास के जन्म एवं स्थान के संबंध में विद्वानों में मतभेद है, यानी कि अलग-अलग विद्वान अलग-अलग जगह और सन उनके जन्म स्थान और जन्म सन को मानते हैं, परंतु अधिकांश विद्वान इनका जन्म 1532 में सोरों में मानते हैं। इनके पिता एवं माता का नाम आत्माराम दुबे एवं हुलसी था। इनका बचपन काफ़ी कष्टपूर्ण था। बचपन में ही ये अपने माता-पिता से बिछड़ गए थे। इनके गुरु नरहरि दास थे। इनका विवाह रत्नावली से हुआ, जिन्होंने इनका जीवन राम भक्ति की ओर मोड़ने का सफल प्रयास किया। विवाह से पूर्व ये राम भक्ति की ओर उन्मुख नहीं थे, लेकिन इनकी पत्नी ने जब ये प्रेम में ज़्यादा आतुर थे अपनी पत्नी के प्रति, तो उन्होंने राम भक्ति की ओर उनको प्रेरणा लगाने की कोशिश की। इनके ग्रंथ रामचरितमानस में इन्होंने समस्त पारिवारिक संबंधों, राजनीतिक, धर्म, सामाजिक व्यवस्था का बड़ा ही सुंदर उल्लेख किया है। रामचरितमानस के अतिरिक्त इनके लगभग 11-12 ग्रंथ हैं, जिनमें प्रमुख है विनय पत्रिका, दोहावली, कवितावली, गीतावली, रामलला नहछू इत्यादि। तुलसीदास जी की काव्य भाषा अवधी है। कुछ जगह पर इन्होंने ब्रज का भी प्रयोग किया है, लेकिन अधिक मात्रा में अवधि मिलती है। इनके साहित्य में प्रचुरता में अवधि मिलती है। ये प्रभु श्री राम के परम उपासक थे। सन 1623 में इन्होंने काशी में देह त्याग दिया। राम लक्ष्मण परशुराम संवाद का सार, यानी कि ये पाठ क्या है, किसके बारे में है, किस तरह से। राम लक्ष्मण परशुराम संवाद रामचरितमानस से लिया गया है, जो कि सीता जी के स्वयंवर के समय का है। श्री राम शिव जी का धनुष उठाकर उसे तोड़ देते हैं तो सारे संसार में इस बात की चर्चा आग की तरह फैल जाती है। जब ये बात परशुराम जी के कानों तक जाती है और उन्हें पता चलता है कि उनके गुरुदेव शिव जी का धनुष किसी ने तोड़ दिया है, वो अपने आपे से बाहर हो जाते हैं। वो धनुष तोड़ने वाले व्यक्ति का वध करने के लिए सीता जी के स्वयंवर वाली सभा में आ जाते हैं। उसके बाद राम लक्ष्मण परशुराम जी के बीच जो बात होती है उसका वर्णन यहाँ दिया हुआ है। राम लक्ष्मण परशुराम संवाद तुलसीदास का लिखा हुआ। अब हम इस पाठ को पढ़ते हैं और इसके साथ साथ उसका सार, अर्थ, भाव बताते चलते हैं। नाथ शंभु धनु भंज निहारा, होई केऊ एक दास तुम्हारा। आये सु कहा कहेउ किन मोही, सुन रिसाई बोले मुनि कोही। सेवक सोजो करई सेवकाई, अरि करनी करी करई लड़ाई। इन पंक्तियों में श्री राम परशुराम जी से कह रहे हैं कि हे नाथ, शिवजी के धनुष को तोड़ने की शक्ति तो केवल आपके दास में ही हो सकती है, इसलिए वह आपका कोई दास ही होगा जिसने इस धनुष को तोड़ा है। क्या आज्ञा है, मुझे आदेश दें। यह सुनकर परशुराम जी और क्रोधित हो जाते हैं और कहते हैं कि सेवक वही हो सकता है जो सेवकों जैसा काम करे। यह धनुष तोड़कर उसने शत्रुता का काम किया है और इसका परिणाम युद्ध ही है। उसने इस धनुष को तोड़कर मुझे युद्ध के लिए ललकारा है, इसलिए वो मेरे सामने आए जिसने धनुष तोड़ा है, परशुराम कह रहे हैं। परशुराम जी की ये बात सुनकर राम कहते हैं सुनहु राम जेहि शिव धनु तोर, नहीं, परशुराम जी कहते हैं कि सुनहु राम जेहि शिव धनु तोरा, सहस बाहु सम सोरिप मोरा, सो बिल गाऊ बिहाऊ समाजा, न ते मारे जेहि सब राजा। सुनि मुनि बचन लखन मुस्काने, बोले परसु धरई अवमाने, बहु धनु तोरी लरिकाई, कभऊ न असि रिस कीन गोसाई। यही धनु पर ममता के ही हेतु, सुनी रिसाय कह भृगुकुल केतु।
परशुराम जी कहते हैं कि श्री राम से कहते हैं, जिसने भी शिवजी के धनुष को तोड़ा है वह इस स्वयंवर को छोड़कर अलग खड़ा हो जाए। अर्थात वो लाइनों से हट करके अलग खड़ा हो, राजा महाराजाओं से दूर, नहीं तो इस दरबार में उपस्थित सारे राजाओं को अपनी जान से हाथ धोना पड़ेगा, अर्थात मैं सबको प्रताड़ित करूँगा। परशुराम के क्रोध से भरे स्वर को सुनकर लक्ष्मण उनका मजाक उड़ाते हुए कहते हैं कि हे मुनिवर, हम बचपन में खेल खेल में ऐसे कई धनुष तोड़ चुके हैं। जब परशुराम जी की ये बातें सुनी तो लक्ष्मण से सहा नहीं गया, रहा नहीं गया, और वो कहते हैं, बोलते हैं कि हे मुनिवर, हमने बचपन में ऐसे अनेक धनुष खेल खेल में तोड़े हैं, तब तो आप क्रोधित नहीं हुए, परंतु यह धनुष आपको इतना प्रिय क्यों है जो इसके टूट जाने पर आप इतना क्रोधित हो उठे हैं, और जिसने यह धनुष तोड़ा है उससे युद्ध करने के लिए तैयार हो गए हैं आप। रे नृप बालक काल बस बोलत तो ही न संभा, धनु ही सम त्रिपुरा रिधनु विदित सकल संसार। परशुराम जी कहते हैं कि हे राजपूत राजा के बेटे बालक, तुम काल के वश में हो, अर्थात तुम में अहंकार समाया हुआ है, और इसी कारणवश तुम्हें ये नहीं पता चल रहा कि तुम क्या बोल रहे हो और किसके सामने बोल रहे हो। क्या तुम्हें बचपन में तोड़े गए धनुष एवं शिवजी के इस धनुष में कोई अंतर नहीं दिखाई देता जो तुम इतनी तुलना आपस में कर रहे हो इनकी। लखन कहा हसी हमरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। का छति लाभ जून धनु तोरे, देखा राम नयन के भोरे। छुअत टूट रघुपति न दोसु, मुनि बुन काज करत कत रोसु। परशुराम की बात सुनने के उपरांत लक्ष्मण मुस्कुराते हुए व्यंग्यपूर्वक फिर कहने लगते हैं परशुराम से कि हमें तो सारे धनुष एक जैसे ही, एक समान ही दिखाई देते हैं, कोई अंतर हमें उनमें खास दिखाई नहीं देता, किसी में कोई फर्क नजर नहीं आता। फिर इस पुराने धनुष के टूट जाने पर ऐसी क्या आफत आ गई है जो आप इतना क्रोधित हो उठे हैं। जब लक्ष्मण परशुराम जी से ये बात कह रहे थे तब उन्हें श्री राम तिरछी आंखों से चुप रहने का इशारा कर रहे थे, क्योंकि लक्ष्मण थोड़े तीव्र स्वभाव के हैं, तो उन्होंने जब परशुराम जी के सामने ये बात कही तो राम ने उनको टोकने का प्रयास किया। आगे लक्ष्मण कहते हैं कि इस धनुष के टूटने में श्री राम का कोई दोष नहीं है, क्योंकि इस धनुष को श्री राम ने केवल छुआ मात्र था और यह टूट गया। आप व्यर्थ ही क्रोधित हो रहे हैं।
बोले चितई परशु की ओरा, रे सठ सुनहि सुभाउ न मोरा। बालक बोली बधौ नहीं तोही, केवल मुनि जड़ जानहि मोही। बाल ब्रह्मचारी अति कोही, विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही। भुजबल भूमि भूप बिन कीन्ही, विपुल बार मही देवन दीन्ही। सहस बाहुभुज छेद निहारा, परसु बिलोक महीप कुमारा। परशुराम लक्ष्मण जी की इन व्यंग भरी बातों को सुनकर और भी ज़्यादा क्रोधित हो जाते हैं और वे अपने फरसे की तरफ इशारा करते हुए देखते हुए बोलते हैं, हे बालक, हे मूर्ख लक्ष्मण, लगता है तुझे मेरे व्यक्तित्व के बारे में नहीं पता है, शायद तुम मुझे जानते नहीं हो। मैं अभी तक बालक समझकर तुम्हें क्षमा कर रहा था, परंतु तू मुझे एक साधारण मुनि समझ बैठा है। मैं बचपन से ही ब्रह्मचारी हूँ। सारा संसार मेरे क्रोध को अच्छी तरह से पहचानता है। मैं क्षत्रियों का सबसे बड़ा शत्रु हूँ। अपने बाजुओं के बल पर मैंने कई बार इस पृथ्वी से क्षत्रियों का सर्वनाश किया है और इस पृथ्वी को जीतकर ब्राह्मणों को दान में दिया है। इसलिए हे राजकुमार लक्ष्मण, मेरे फरसे को तुम ध्यान से देख लो। यही वह फरसा है जिससे मैंने सहस्त्र बाहु का संहार किया था। मातु पित ही जनि सोच बस करसी महिष किशोर, गर्भन के अर्भक दलन परसु मोर अति घोर। हे राजकुमार बालक लक्ष्मण, परशुराम जी कहते हैं, तुम मुझसे भिड़कर अपने माता पिता को चिंता में मत डालो, अर्थात अपनी मृत्यु को नोता मत दो। मेरे हाथ में वही फरसा है जिसकी गर्जना सुनकर गर्भ में पल रहे बच्चे का भी नाश हो जाता है। तो परशुराम जी इस तरह से कहने लगे। तो विद्यार्थियों, वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, इसलिए इसको यहीं तक रखते हैं। शेष अगली वीडियो में। वीडियो आपने पूरी देखी उसके लिए धन्यवाद। यदि अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आपके मन में कोई सवाल है, कोई जिज्ञासा है, कोई प्रश्न है तो कमेंट्स के माध्यम से बताइए, हम उसका निदान करेंगे। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।